राजनीति विज्ञान विषय में आज हम एक नए प्रकरण अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि IMF का अध्ययन करेंगे। हम जानने का प्रयास करेंगे कि किस तरह IMF के द्वारा वित्तीय स्थिरता के लिए पैसा दिया जाता है। यदि किसी देश की वित्तीय स्थिति खराब हो जाती है तो उसको ठीक करने के लिए IMF किस तरह से उसे सहयोग देता है। जब हम IMF की बात करते हैं तो IMF मुद्रा सहयोग को बढ़ाने और वित्तीय स्थिरता सुनिश्चित करने के लिए वर्ष 1944 में गठित की गई एक संस्था है, यानी कि इसकी स्थापना वर्ष 1944 में हुई। इसका मुख्य लक्ष्य क्या है? मुद्रा सहयोग को बढ़ाना और वित्तीय स्थिरता सुनिश्चित करना, यानी कि किसी भी देश की जो आर्थिक स्थिति है वो खराब ना हो। आपने अक्सर सुना होगा कि ये देश आर्थिक संकट से गुजर रहा है। जब कोई देश आर्थिक संकट से गुजरता है तो उस स्थिति में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष उसे ऋण देती है। इसका मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है। जब हम इसमें देशों की बात करते हैं तो वर्तमान में 190 देश इसमें शामिल हैं। यह संगठन वैश्विक स्तर पर वित्तीय देखरेख करता है और मांगे जाने पर वित्तीय और तकनीकी सहायता मुहैया कराता है। यानी कि जो फाइनेंस की देखरेख करना, पूरे विश्व के जो फाइनेंस है उसकी देखरेख करना ये अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का काम है। और यदि कभी उसे लगता है कि किसी देश की वित्तीय और तकनीकी स्थिति ठीक नहीं है तो उस देश को उसके मांगे जाने पर IMF यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष उसे वित्तीय तथा तकनीकी सहायता मुहैया कराता है। जब हम बात करते हैं इसमें जो शामिल देश हैं उनकी राय की या उनकी बात की वैल्यू की, तो यहाँ पर जितने भी देश शामिल हैं उनकी वैल्यू बराबर नहीं है। ये जो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष है वहाँ पर जो धन दिया जाता है वो विकसित देशों के द्वारा दिया जाता है और विकसित देश ऐसे देश जो आर्थिक संकट से गुजरते हैं उनको पैसा उपलब्ध करते हैं। तो यहाँ पर जो जी सेवन के देश हैं यानी कि America, Britain, France, Germany, Japan, Italy, तो इन देशों का जो वजन है वो ज़्यादा है, क्योंकि ये देश IMF को पैसा देते हैं। IMF ऐसे देशों को पैसा देता है जिनकी वित्तीय स्थिति खराब होती है। तो ऐसा माना जाता है कि जो जी सेवन के देश हैं उनकी जो यहाँ पर मत प्रतिशत है या उनका मत भार है वो 41.29% है। और अकेले जब हम अमेरिका की बात करते हैं जो कि आर्थिक रूप से एक संपन्न देश है, विकसित देश है, उसके मत का जो प्रतिशत है वो 16.52% है। तो इससे स्पष्ट हो रहा है कि जो IMF है वो विकसित देशों का एक वर्चस्व वाला संगठन है, संस्था है। यहाँ पर विकसित देश पैसा देते हैं और जो देश आर्थिक संकट से गुजरते हैं या जिनकी अर्थव्यवस्था खराब होती है, मुद्रा सहयोग के लिए या फिर वित्तीय स्थिरता के लिए वे IMF से ऋण लेते हैं। तो कहीं ना कहीं एक किस्म से जो नए देश हैं या आर्थिक संकट से गुजर रहे देश हैं, वो कहीं ना कहीं अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के ऋणी हो जाते हैं और वहाँ से ही अपनी व्यवस्था को चलाते हैं। तो इस तरह से हमने देखा कि यदि वैश्विक स्तर पर कभी वित्तीय संकट पैदा होता है या वित्तीय गड़बड़ी होती है या अर्थव्यवस्था में कोई दिक्कत आती है तो वहाँ पर वो देश IMF से पैसा ले सकता है, IMF उसे वित्तीय और तकनीकी सहायता दे सकता है। आज के इस प्रकरण के अभ्यास प्रश्न है। पहला प्रश्न है, IMF का विस्तृत रूप लिखिए। IMF यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, जिसे हम इंटरनेशनल monetary fund कहते हैं। अगला प्रश्न है, IMF की स्थापना किस वर्ष हुई? IMF की स्थापना 1944 में हुई। अगला प्रश्न है, IMF का मुख्य कार्य क्या है? तो हमने चर्चा की थी कि IMF का मुख्य कार्य है वित्तीय देखरेख करना। यदि कोई देश वित्तीय संकट से गुजरता है तो मांगे जाने पर उसे वित्तीय और तकनीकी सहायता देना। अगला प्रश्न है, IMF में किन देशों के मत का वजन अधिक है? तो IMF में जो विकसित देश हैं, जी सेवन के देश हैं, उनका मतभार अधिक है। अगला प्रश्न है, जी सेवन के देशों के नाम लिखिए। आठवां प्रश्न है, IMF में किस देश को सर्वाधिक मताधिकार प्राप्त है? तो IMF में जो सर्वाधिक मताधिकार प्राप्त है वो अकेले अमेरिका को है, 16.52% जो है मताधिकार उसे प्राप्त है। अगला प्रश्न है, IMF में कितने देश हैं? तो IMF में वर्तमान में 190 देश हैं। दसवां प्रश्न है, IMF का मुख्यालय कहाँ अवस्थित है? हमने बात की थी कि IMF का मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है। तो आज के प्रकरण में हमने एक महत्वपूर्ण संस्था IMF का अध्ययन किया, जो कि पूरे विश्व के लिए एक वित्तीय संसाधन को उपलब्ध कराता है और आर्थिक संकट से बचाता है। इस प्रकरण में इतना ही। धन्यवाद।